एक बैल पत्र, एक धतूरा, धतूरा जानते हो? आरे बोलो तुझ में जानते हो ना? एक बैल पत्र, एक धतूरा, एक शमी पत्र, शमी पत्र कितना? एक एक बेल पत्र, एक धतूरा, एक शमी पत्र और एक सफेद पुष्प, केवल एक सफेद पुष्प, एक आखा चावल का दाना, आखा का मतलब जानते हो, मतलब पूरा सेगा चावल का दाना, एक एक चावल का दाना, एक सफेद पुष्प, एक धतूरा, एक बेल पत्र, ये सब हाथ में लेकर, अगर तुमको ऐसा लगता है, कि आपको ऐसा मैसूस होता है, कि मेरी सारी राहें बंद पड़ी हुई है, और मैं जिस काम में हाथ डालता हूं, वो काम आज होता ही नहीं, द जिन लग जाते हैं, जब दुनिया के लोगों के पास में सुखा जाता है, तब भगवान मुझे सुख देता है, जब दुनिया का भला हो जाता है, तब मेरा भला होता है, भगवान मेरी सुनता नहीं, सब राहें बंद हैं मेरें, कोई दस्ता सूजी नहीं आए, अगर मैं फसल लेने की सोचता हूँ, तो फसल नहीं आती, काम करने की सोचता हूँ, तो काम नहीं होता, कुछ ना कुछ टेंशन मेरी जिंदगी में है, तो कभी मोका मिल जाए, जिस दिन तुमारे हाथ में ये सबी चीजें हो, बेल पत्र, धतूरा, पुश्प, शमी पत्र, चावल का गाना, ये सब तुमारे हाथ में हो, और शिवरात्री का दिन हो, बारो महिने कोई सी भी शिवरात्री, शिवरात्री का दिन हो, उसी शिवरात्री के दिन, जिस दिन आप दोपहर में मंदिर चले जाएं, या शाम को जाएं, या सुबहा जाएं, कभी भी, पर शिवरात्री क कि दिन अपने हरदाय में ध्यान करकर और तृपुरारी नाम का स्मर्ण करकर कौन सा नाम तृपुरारी नाम का स्मर्ण करकर भागवान शिव से अपने मन की बात कहकर भोला सब दुख काटो त्रिपुरारी नाम का इस्मर्ण करकर हाथ में लेकर भगवान शिव के शिवलिंग पर अगर हम समर्पित कर देते हैं तो ये निश्चित का है राहें अपने आप खुलना प्रारम हो जाती हो कारें सपल का त्रिपुरारी नाम सुख देने वाई तीन पुरियों को भस्म करा तीन पुरियों को भस्म करना मतलब हमारे सामने जो भिगन आ रहा है हमारे सामने जो कहीं ना कहीं तकलीप आती है उस उस भिगन को समाप्त कर दे वो त्रिपुरा हमारे भिगन को जो समाप्त कर दे वो त्रिपुरा नगे तो बगवान शिव की भक्ति के बल का आनन्द तारकासुर के बैटे तारकाक्ष विदम्माली कमलाक्ष की तीनों की पुरियों को भस्म कर दिया भगवान देवदी देव महादेव तीनों की पुरियों जब बस्म हो गई शंकर भगवान ने देवताओं को पशु बनाया संकर भगवान उनके पती बनकर युद्ध करने के लिए चले तीनों भाग एक जगा एक अग्रीथ होकर उन्होंने आक्रमन किया भगवान शंकर के उपर शिवजी का सीष कटकर नेपाल में गिरा और धड़ केदार में रहा तो वो केदारेश्वर हो गए शीष नेपाल में गिरा तो पशु पती नात हो गए डोलेश्वर महादेव हो गए पशु पती नात हो गए तार का सुर के तीन बेटों का संगार देवदीदे महादेव ने करा पशु पती व्रत का फल शिव महापुरान वर्णन कर रही एक होता है पशु पत्य अस्त्र एक होता है पशु पत्य व्रत एक पशुपत्यास्त्र होता है, पशुपत्युरत होता है